प्रश्न दस, अनुक्रम नौ सौ निन्यानवे, नौ सौ पंचानवे, नौ सौ इक्यानवे, नौ सौ सतासी का प्रथम ऋणात्मक पद ज्ञात करें। तो यहाँ पे समानांतर श्रेणी है नौ सौ निन्यानवे, नौ सौ पंचानवे, नौ सौ इक्यानवे और नौ सौ सतासी। अब कह रहा है इसका प्रथम ऋणात्मक पद ज्ञात करें, यानी इसका देखिए कमते जा रहा है, नौ सौ निन्यानवे से नौ सौ पंचानवे हो गया यानी चार कम गया। उसी तरह नौ सौ पंचानवे से नौ सौ इक्यानवे हो गया यानी चार चार कमते जा रहा है। तो ऐसे करते करते इसका ऋणात्मक शून्य यानी ऐसे करते करते ऋणात्मक पद भी आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि कमते जा रहा है तो कमते जा रहा है तो ऋणात्मक पद में भी आ जाएगा धीरे धीरे आगे बढ़ते बढ़ते। तो कह रहा है कि प्रथम ऋणात्मक पद ज्ञात करें, तो हम मान लेंगे कि, तो हम लिखेंगे माना कि प्रथम ऋणात्मक पद, माना कि प्रथम ऋणा ऋणात्मक पद माइनस एक है। तो हम क्या मान लेते हैं कि प्रथम ऋणात्मक पद माइनस एक है। देखिए शून्य शून्य से छोटा क्या होता है, माइनस एक, यानी सबसे पहला ऋणात्मक जो संख्या होता है वो माइनस एक होता है, ठीक है। शून्य के बाद शून्य क्या है, यानी एक के बाद क्या आता है, घटते क्रम में एक के बाद शून्य, शून्य के बाद होता है माइनस एक, तो माइनस एक क्या हो गया, पहला ऋणात्मक संख्या। तो हम मान लेंगे कि प्रथम ऋणा ऋणात्मक पद माइनस एक है। तो लिखेंगे अतः अब प्रथम ऋणात्मक पद को माइनस एक मान लिए हैं, तो यहाँ पे टी एन बराबर माइनस एक हो जाएगा। टी एन बराबर क्या हो जाएगा, माइनस एक। ए बराबर पहला पद है यहाँ पे नौ सौ निन्यानवे, तो पहला पद को ए से लिखते हैं, तो ए बराबर हो जाएगा नौ सौ निन्यानवे और डी बराबर क्या होगा, डी हो गया सार्व अंतर, यानी सभी पदों का अंतर कितना है उसको डी से लिखते हैं, तो सार्व अंतर बराबर हो जाएगा नौ सौ पंचानवे माइनस नौ सौ निन्यानवे, यानी दूसरा पद में से पहला पद को घटा देंगे तो हो जाएगा माइनस चार, यानी सार्व अंतर हो गया माइनस चार। तो इस तरह लिख लेंगे। अब इसका सूत्र होता है टी एन बराबर A plus N minus one into D, ये सूत्र होता है टी एन बराबर A plus N minus one into D. तो टी एन के जगह पे क्या लिखेंगे, माइनस एक लिखेंगे। टी एन के जगह पे माइनस एक, ए के जगह पे लिखेंगे नौ सौ निन्यानवे, एन हमको ज्ञात करना है, डी कितना है माइनस चार है, तो इस तरह से लिख लेंगे। तो हो गया माइनस एक बराबर नौ सौ निन्यानवे। अब देखिए एन माइनस वन को माइनस चार के साथ गुना करेंगे, ठीक है, तो माइनस चार गुना एन माइनस चार एन हो जाएगा, तो प्लस माइनस माइनस होता है, तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस चार एन। अब माइनस चार और माइनस एक को गुना करेंगे तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, चार गुना एक चार। तो इस तरह हो गया एन माइनस वन को माइनस चार से गुना करने पर। अब यहाँ पे हो जाएगा, अब चार एन को इधर लाएंगे, चार एन कहाँ पे है, बराबर के दायां तरफ है, तो इसको बराबर के बायां तरफ कर देंगे, तो यहाँ पे माइनस में है तो इधर आके प्लस में हो जाएगा। उसके बाद नौ सौ निन्यानवे को जैसे वैसे ही लिख देंगे, प्लस चार को जैसे वैसे ही लिख देंगे, और माइनस एक बराबर के बायां तरफ है तो इसको दायां तरफ लाएंगे तो प्लस एक हो जाएगा, ठीक है। माइनस एक को बराबर के दायां तरफ लेके आ गए तो प्लस एक हो गया। तो चार एन बराबर कितना आ गया, चार एन बराबर नौ चार तेरह, तेरह एक चौदह, यानी एक हज़ार चार हो जाएगा। नौ सौ निन्यानवे में पाँच जोड़ने पे एक हज़ार चार आएगा, तो एन बराबर, अतः एन बराबर हो जाएगा एक हज़ार चार बटा चार, चार गुना में है इनके साथ, तो चार को जब बराबर के दाएं तरफ करेंगे तो भागम हो जाएगा, यानी एक हज़ार चार बटा चार हो गया। अब चार से एक हज़ार चार कट जाएगा, तो चार से एक हज़ार चार को काट देंगे, चार दूना आठ, चार पचे बीस, चार गुना एक चार, यानी दो सौ इक्यावन। कितना आ गया? दो सौ इक्यावन। तो देखिए एन क्या निकला, यानी दो सौ इक्यावन माइनस एक जो है दो सौ इक्यावन, दो सौ इक्यावनवा पद है, ठीक है। तो एन का मतलब हो गया कि माइनस एक कौन से पद पे है इस समानांतर श्रेणी में, तो दो सौ इक्यावनवा पद जो है होगा वो माइनस एक होगा। इसका मतलब माइनस एक सच में इसका पद है इस समानांतर श्रेणी का, क्योंकि यहाँ पे धनात्मक पूर्णांक आया है दो सौ इक्यावन। तो लिखेंगे चूंकि n बराबर दो सौ इक्यावन धनात्मक धनात्मक पूर्णांक है, तो दो सौ इक्यावन क्या है, धनात्मक पूर्णांक है, यानी सच में माइनस एक जो है इस समानांतर श्रेणी का पद है, तभी n बराबर दो सौ इक्यावन आया है। दो सौ इक्यावन क्या है, धनात्मक पूर्णांक है। तो लिखेंगे अतः प्रथम ऋणात्मक, प्रथम ऋणात्मक पद बराबर माइनस एक। तो प्रथम ऋणात्मक पद जो होगा वो माइनस एक ही होगा। अगर यहाँ पे देखिए कोई भिन्न आता या ऋणात्मक पूर्णांक आता तब ये, तब तो माइनस एक इस समानांतर श्रेणी का पद नहीं होता, ठीक है। लेकिन यहाँ पे n जो है धनात्मक पूर्णांक है, इसीलिए प्रथम ऋणात्मक पद क्या होगा, माइनस एक। तो इसका उत्तर आएगा माइनस एक।